प्रेश्यू और मैं आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल कुकिंग विद रेश्यू में तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बैंगन का भरता बनाने की रेसिपी जिसे बनाना बहुती आसान है और बहुती टेस्टी लगता है ये खाने में तो चलिए शुरू करत हैं बैंगन का भरता बनाना बैंगन का भरता बनाने के लिए ये मैंने लिया है एक बड़े साइज का बैंगन बैंगन का भरता बनाने के लिए बड़े साइज के बैंगन का ही यूज करेंगे और जब भी बैंगन खरीद कर लाएंगे पहले देख लाएंगे पैंगन के चेद होता है तो बैंगन के अंदर कीडा निकल सकता है तो आप अमेशा देख कर खरीदें बैंगन और आप डंठल भी देख सकते हैं डंठल इसका ग्रीन होना चाहिए एक बारीक कटी हुई प्याज दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए टमाटर 8-10 कली लहसुन की बारीक कटी हुई एक इंच अदरख का टुकड जिसे मैंने कद्धू कस कर लिया है और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च ठी पाउडर जीरा आधा छोटी चमच Throughout ओदंच धनिया पाऊदर व्बाज़ ने पतरों के तेस्ट वा के लेंगे लेते सादेर और लेंगे 1–2 फिंट चोटी हेंग और बारी कटा हुआ हरा धनिया सबसे पहले बैंगन को भूनना है तो ये बैंगन को चेक कर लिया है इसके उपर कोई छेद नहीं है फिर भी अगर आपको डाउट है कि बैंगन अंदर से खराब निकल सकता है तो आप उसे नाइफ की हेल्प से इस तरह थोड़ा सा कट कर लें आप देख सकते हैं मैंने कैसे किया है इस तरह थोड़ा लंबा सा कट लगा लेंगे इसके उपर पूरा नीचे तक नहीं कट करेंगे अब इस तरह से थोड़ा सा ओपन करेंगे और देख लेंगे कि जो बैंगन है वो खराब तो नहीं है तो अभी ये डाउट हो गया क्लियर क जो बैंगन है वो अंदर से बिल्कुल ठीक है तो अभी इसके उपर थोड़ा सा ओईल लेकर ग्रीस करेंगे ज्यादा ओईल नहीं लगाएंगे थोड़ा सा ही ओईल लगाएंगे जिससे कि जो बैंगन का छिलका है भूनने के बाद आसानी से निकल जाए अब ये पूरे ब उसको नीचे की तरफ नहीं रखेंगे थोड़ा सा साइड में कर देंगे कट वाली साइड को और गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और बैंगन को भूनने देंगे जब बैंगन नीचे की साइड से थोड़ा सा भूनेगा तो इसको इस तरह डंठल को पकड़ कर थोड़ा सा गुमा देंगे इससे डंठल से बहुत हेल्प मिलती है बैंगन को भूनने में तो इसको आप पहले ना निकालें जब बाद में भून जाएगा बैंगन तब निकाले अभी आप देख सकते हैं जो बैंगन के skin है वो काफी dark हो गई है और जो बैंगन है वो बहुत soft भी हो गया है यह देखिए तो अभी इसका मतलब जो हमारा बैंगन है वो भुन गया है तो gas को अभी off कर देंगे और इसे थोड़ा सा थंडा होने देंगे उसके बाद इसका छिल बैंगन को तभी इसका जो चिलका है वो easily हट पाएगा बैंगन से आप देख सकते हैं बैंगन अभी गरम है इसे धुआ निकल रहा है और इसका छिलका भी आसानी से हट रहा है इससे अब बैंगन का छिलका हटाने के बार मैंने इसके डंठल को भी कट कर दिया है तो अभी इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और इस तरह स्पून की हेल्प से मेश कर लेंगे इसको अब यह बैंगन को मैंने अच्छे से मेश कर लिया है अब गैस पर कोई भी कढ़ाई या पैन रखकर उसमें लगबग दो बड़े चम्मच ओयल डालेंगे और ओयल को अच्छे से कुछ सेकेंड्स के लिए भून लेंगे हिंग जीरे को थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें जो बारीक कटा हुआ लहसुन है उसको डाल देंगे मिक्स करेंगे और इसमें अभी जो कद्दुकस किया हुआ अद्रक है उसको भी डाल देंगे और दोनों को लगबख दो मिनट तक लो मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे जिससे की लहसुन का कच्छापन निकल जाए अब अद्रक और लहसुन को मैंने अच्छे से भून लिया है तो इसमें जो बारी कटा हुआ प्याज है उसको डालेंगे अभी और प्याज को हलका गोल्डन होने तक भून लेंगे अब ये प्याज को मैंने भून लिया है तो इसमें अभी जो मसाले लिये हैं उनको डालेंगे हल्दी, लाल मिर्च, धनिया अब इन मसालों को हलका सा भून लेंगे अब मसालों को थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें जो बारी कटे हुए टमाटर हैं उनको डालेंगे और इसमें अभी बारी कटी हुए हरी मिर्च भी डाल देंगे दौनों को मिक्स करेंगे अच्छे से अभी इनको अच्छे से मेक्स करने के बाद इसमें नमक डाल देंगे यह आधा नमक मैं अभी डाल रही हूँ और आधा नमक बाद में यूज़ करूंगे नमक डालने से जो टमाटर है वो जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं अब टमाटरों को लगबग चार से पांच मिनट तक लोग मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे अब टमाटर अच्छे से भून गए हैं आप देख सकते हैं ओइल सेपरेट होने लगा है इस मसाले से और मैंने मैश भी कर दिया है अच्छे से टमाटर को तो अब इसमें जो भूना हुआ बैंगन है उसको डाल देंगे अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें जो बचा हुआ नमक है जो हमने बचा के रखा था उसको डाल देंगे इसमें अब मिक्स करेंगे अच्छे से नमक को अब इसको कवर करके लो फ्लेम पर लगबग चार से पांच मिनट तक पकने देंगे चार से पांच मिनट के बाद धकन हटाएंगे और भरते को अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को अभी मीडियम कर देंगे और इसे लगबग 2-3 मिनट तक इसी तरह मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे अब इसमें डाल देंगे गरम मसाला और बारी कटा हुआ हरा धनिया और मिक्स कर लेंगे दोनों को अच्छे से तो अभी ये बैंगन का भरता बिलकुल बनकर तयार है इसको आप सर्व कर सकते हैं रोटी पराठा पराठे के साथ तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राइ कीजिए और मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में के आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो मिल नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए थैंक यू बाई बाई